जवान ने खुद को गोली मारी, घायल। जम्मू कश्मीर की राजधानी श्रीनगर के वजीरबाग इलाके में स्थित केंद्रीय रिजर्व पुलिस बल के शिविर में एक जवान ने शनिवार को कथित रूप से खुद को गोली मार ली, जिससे वो घायल हो गया। पुलिस अधिकारी ने बताया कि कांस्टेबल योगेश कुमार ने अपनी सर्विस राइफल से खुद को गोली मार ली। आप कभी सोचे हैं कि लोग ऐसा क्यों करते हैं? जब जॉब नहीं मिली रहती है तो जॉब के लिए इतना छटपटाते हैं, इतना बेचैन होते हैं। कई लड़के को मैं बताता हूँ कि यार मैं ड्यूटी पे रहता हूँ इसलिए नहीं कुछ करता, तो वो लोग रिप-, अ, बोलते हैं हमको कि सर मैं कब ड्यूटी करूँगा। तो मतलब शुरू में इतना ज़्यादा मतलब उतावले रहते हैं ड्यूटी के लिए, लेकिन फिर बाद में इस तरह का काम क्यों करते हैं? क्योंकि इनके पीछे आपका मोटिवेशन गलत होता है। आप लोग मोटिवेशन गलत अर्थों में लेते हैं। जैसे कि आप लोग ये जानने की कोशिश करते हैं, इस बात से लुभ कैसे आप लोग, अ, लुभाए जाते हैं, आपको बताता हूँ कि आपको कितना पेंशन मिलेगा, आपको ट्रेनिंग में कौन-कौन सा सामान मिलेगा, कौन कंपनी का जूता मिलेगा, चप्पल मिलेगा, मच्छरदानी मिलेगा, गुलगुलवा तकिया मिलेगा कि हार्ड वाला तकिया मिलेगा, कैसा कंबल मिलेगा, महकौआ मिलेगा कि खुशबू वाला मिलेगा। तो आप लोग इन सब चीज़ों पे, कौन कैंटीन मिलेगा, सीपीसी मिलेगा कि सीडीएस मिलेगा, मेडिकल फैसिलिटीज़ मिलेगा कि नहीं मिलेगा, इन सब बातों को जानते हैं, जानने का कोशिश करते हैं ताकि आपको मोटिवेशन मिले। ये मोटिवेशन कितना दिन तक रहेगा? जब आप ज्वाइन कर लेते हैं, जब सब कुछ मिल, अरे ये सब सामान तो आप अपने सैलरीज के पैसे से भी खरीद सकते हैं, लेकिन आपको रियल में मोटिवेशन, इस साल के बच्चों को मैं देख रहा हूँ, रियल में मोटिवेशन इन्हीं बातों से होता है। बहुत कम लोग पूछते हैं या जानने का कोशिश करते हैं, सर खतरा कितना होगा, है कि नहीं। मैं किसी रास्ते से गुजर रहा हूँ या मैं किसी रास्ते से होकर के आया, उस रास्ते में एक थोड़ा दूर पर पानी जैसा दिख रहा है, ठीक है, दिख नहीं रहा है कि उसमें बहुत ज़्यादा गड्ढा है। मैं आपको बताऊंगा कि, अ, देखिए इस रास्ते से मत जाइए कि इस रास्ते में गड्ढा है। तो यहाँ पर आप लोग कहेंगे कि अरे यार तू हमको डिमोटिवेट कर रहा है। डिमोटिवेट नहीं कर रहा हूँ मैं, आप लोगों को प्रिपेयर कर रहा हूँ कि भैया इस रास्ते में गड्ढा है, या तो लाठी लेके जाओ या नाव बना लो। यानी कि हम इन सब छोटी-छोटी बातों से मोटिवेट ना होकर के जो पहले से जो रियल में जो समस्या है उसके बारे में प्रिपेयर होकर के जाएं तो कैसा रहेगा, अच्छा रहेगा या नहीं रहेगा, आप लोग बताओ। ये सब तुच्छ चीज़ें हैं, ये सब के, इन सब चीज़ें के लिए हम लोग इतने गिर गए हैं कि इन सब से मोटिवेट हो रहे हैं। झूठ फूस का इसका मतलब डायलॉग मारते हैं कि लोहा को पिघला करके वो नस में भरते हैं, बारूद बनाते हैं तो फौलाद बनता है, तो क्या है, इस टाइप का कुछ डायलॉग है, याद नहीं है मुझे। इसका मतलब झूठ मूठ का वो है।
अगर आप लोग कहते हैं एक लड़का जो है आ, मेरा कहता है फैन है, मेरे बारे में वीडियो बनाया कि दोनों में से बेस्ट कौन है, कि मेरे बारे में कुछ वीडियो बनाया था तो बहुत तारीफ किया, तो उसके कमेंट में मैंने देखा कि आपका जो गौरव सर है वो डिमोटिवेट करता है, वो कहता है कि फौज गलत है। रे भैया, अगर फौज गलत होता तो साढ़े तीन साल हो गया हमारे जॉब का, साढ़े तीन साल से ज़्यादा हो गया, हम नहीं छोड़ दिए रहते। नहीं, फौज गलत नहीं है। मैं ये नहीं सिखलाता हूं कि फौज गलत है, फौज की नौकरी गलत है। अरे फौज की नौकरी सच्ची देशभक्ति है, रियल में देशभक्ति है। ऐसे ही हर कोई फौजी नहीं बन जाता, इतना टेस्ट लेकर के, इतना रिस्क लेकर के, वो ड्यूटी का कोई लिमिट नहीं है, फिर भी कर रहा है, तो क्या ये आम बात है? नहीं, मैं ये बताता हूं कि आपको जो तकलीफ ये ये चीज होने वाला है, तो इन सब चीजों से आप प्रिपेयर रहे पहले से, क्योंकि फौजी का कोई नहीं होता है, एक अकेला इस टाइप का ड्यूटी करने के बाद उसको खुद को मोटिवेट करना पड़ता है, कोई दूसरा उसको मोटिवेट करे वो भी इन सब छोटी छोटी चीजों के लिए, तो धिक्कार है यार। नौकरी का है तो जाओ नौकरी करो, रेलवे में करो, बैंक में करो, मास्टर बनो, फौज में कहाँ आ रहे हो जब तुमको फैसिलिटी चाहिए, तुम्हारे तुमको वेलफेयर से जब मोटिवेशन मिल रहा है तो, तो वेलफेयर से मोटिवेशन नहीं लेना है, ये मैं समझाता हूँ। अब फौज कोई गलत नहीं है, सीआई से बहुत बढ़िया फौज है, तभी तो मैं कर रहा हूँ। एक एक कट्ठा जमीन लिए हैं, वो बाइक लिए हैं, ऐसे ही। तो भैया मेरा वे समझो कि मैं कहना क्या चाहता हूँ अक्सर, समझे। अक्सर जो है मैं आप, आप ये बात आप लोगों को समझाना चाहता हूँ, गलत नहीं, मैं डिमोटिवेट नहीं कर रहा हूँ, रियल में आपको मोटिवेट करता हूँ कि भैया तुमको यहाँ पे खतरा होने वाला है, इसको इसके लिए तुम प्रिपेयर रहो। बात समझे। आज ही न्यूज आया है, गोली मार लिया है खुद को, कल से इसके बारे में आपको पता भी नहीं रहेगा। अरे सदियों साल पहले, लाखों करोड़ों साल पहले वैलेंटाइन डे के दिन कुछ हुआ था सीआरपीएफ वालों के साथ, पता है? नहीं पता होगा, जिन लोगों को पता है वो लोग कमेंट कीजिए। अब तो इस वीडियो का मोटिव उद्देश्य यही था कहना मेरा कि यदि आप फोर्स में अपने एक घर परिवार को सही ढंग से, सुचारू ढंग से चलाने के लिए एक नौकरी के रूप में देखते हुए अगर आ रहे हैं तो अलग से भी अपना कुछ इस टाइप से तैयार कर लीजिए, चाहे आप अपना पढ़ाई लिखाई हो, चाहे कुछ बिजनेस हो, इस टाइप का अपना कुछ पहले से रेडी करके रख लीजिए कि ताकि बाद में आपको जब ज़्यादा डिमोटिवेट होने लगे, आप परेशान होने लगे तो चले जाएं। लेकिन यदि आप देशभक्ति के लिए आ रहे हैं, आपको रियल में एकदम शौक है कि हमको फौज में जाना है, वर्दी पहनना है, सेवा करना है, तब कोई दिक्कत नहीं, एकदम बिंदास होकर के आइए। आप रियल में मैं कहता हूँ आप बहुत मजे से ड्यूटी कीजिएगा, बहुत मजा आएगा, बहुत खुशी मिलेगी। ठीक है। एक बात और, एक बात और, एक बात और, लोग ये भी कहते हैं कि यार तू मुस्कुराता नहीं है, तुम हंसता नहीं है, मतलब कि तुम नौकरी से ज़्यादा परेशान हो इसीलिए, मतलब ये नौकरी शायद तुम्हारे कहने का, तुम्हारे शक्ल से पता चलता है कि नौकरी ठीक नहीं है। अरे नहीं रे, हम इसलिए नहीं मुस्कुराते हैं ना कि हम मुस्कुराते हैं तो मतलब वह बंद बनना जैसा मुंह लगने लगता है। तो इसलिए हम मुस्कुराते नहीं है, <laughs> ऐसा नहीं कि हम प्रेशर से नहीं मुस्कुराते, तो शक्ल खराब हो जाता है, इसलिए नहीं हंसते हैं। ठीक है, बात यही है, तो बस यही कहना था। और आगे आप लोगों की मर्जी, देखते हैं आप लोग क्या करते हैं कमेंट में।